और पांच भी बात हैं, अच्छा अधोस्तिति बनाने के लिए, आत्मा की हैं, उन विकारों के अंशों को जड़ से खतम करना जुर्णी हैं, विकारों के अंशों करते हैं, फिर भी हमारी समस्कारों में परिवर्तन अनबोर नहीं होता है, विकारों के जो अंश मंश हैं बहुत समाब्त नहीं होते हैं, कभी-कभी हमें आवेश आता है, कभी-कभी चिव-चिड़ा पनाता है, कभी फिलिंग आता है, तो आत्माने जो विकारों के अंश बाकी हैं, उनको ख़दम करने के लिए शक्ति-शाली योगा भ्यास करते हैं, शक्ति-शाली योगा भ्यास से ही ये काम सम्दों है, इसलिए जब भी हम अमुरत वेलिया हमाश शान के समय योगा भ्यास करते हैं, उस समय इसी स्च्षि शाली योग में अनुनिती करे हैं, उसके लिए परमधाम भी जब हम पावग के पास बैखते हैं, तो मन की बैटर शक्ति शाली है अधान बाबा सरशक्तिवान है तो मैं आत्मा मास्तर सरशक्तिवान बाबा ज्यान सुरी है तो मैं भी आत्मा मास्तर ज्यान सुरी है इससे पाउर्फुल जब हम बैते हैं तो बाबा जो स्पिरिच्छॉल पाउर हाउस हैं उनसे हम अखास सक्थियां स्वेद मीग्रेंट करने लगते हैं जिससे इसी सक्थिस्याल योगा वियास की अनुमती होती हैं अगर हम सादा अमृतिस बाबा के पास बैठते हैं तो साधर अच्थिति की ही अनुमती होती हैं इसलिए परमधा में पावा के पास बैठते समय शक्थिशाली श्थिति भी ही बैठना है तभी अमृत सागर बाब से शक्थियों का अमृत हम प्राशन कर सकते हैं तो अच्षव पटो स्थिति अगर आत्मा में विकारों के अंश होंगे तो स्थिति हंचल में आने की संभावना होगी माया सुप्समर के से बाढ़ कर सकती हैं स्थिति को डोला इमान बना सकती हैं इसलिए हमें को समात करने का कुछ स्थिति नहीं जब हमारी यह से अच्षव पटो स्थिति यह एक पटो स्थिति बन जाती हैं तो हमें बहुत बड़ा लाब होता हैं कौन सा लाब होता हैं? हर्चल के बातावर में वेते भी अनेक आनमों की मंसा द्वारा सेवा करने का चांस हमें बिनता हैं क्योंकि जेसे जेसे हम आगे बढ़ते जाएंगे हर्चल करने वारी बाते हमारे सामने आएगी और आत्माएं शांती और शक्ती की जहाना रखकर आपके पास आएगी हैं तो आपको अपर जेसे के बाता अनेक आत्मों को शांती शक्ती बनावन करने होगी अनेक आत्मों की सेवा करने का जान सबको मिलेगा और अभी नास्ती कमाई करने का गोलन जाना समय मिलेगा प्रॉप प्रॉप प्रॉप